अगर आप चाहती हैं कि harsingar के पौधे में फूल ही फूल खिलें तो इन खाद को पौधे में ज़रूर डालें। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। नमस्कार, मैं हूं आपकी गार्डनर दोस्त Snehlata gardening with art channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, harsingar फूल का पौधा एक ऐसा फूल है जिसे हर कोई पसंद करता है। इस फूल की खुशबू इतनी अच्छी होती है कि गार्डन से लेकर घर भी खुशबू से महकता रहता है। लेकिन harsingar पौधे में सही और उचित खाद नहीं डाला जाता तो कभी भी फूल नहीं खिलते। कई बार गलत खाद डालने की वजह से भी harsingar जो पारिजात का पौधा है मर भी जाता है। इस वीडियो में हम आपको कुछ बेहतरीन खाद के बारे में बताने जा रहे हैं। इन खाद को इस्तेमाल करने से harsingar के पौधे में 100% फूल ही फूल नजर आएंगे। आइए जानते हैं कौन सी वो खाद है। तो खाद डालने से पहले कुछ ये काम ज़रूरी हैं जो करने। आप इसकी मिट्टी को हल्का लूज कर लें, पोट में गुड़ाई कर लें। कई बार क्या होता है कि इसमें जो अतिरिक्त घास उगाती है उससे पौधा मर भी जाता है। जितने भी खरपतवार है या कोई घास उगाई है उसको पौधे की जड़ में से निकाल दें। तो इसे आप फुल सनलाइट में शिफ्ट करें। क्या होता है फ्रेंड्स, खाद डालने से ही केवल फूल नहीं खिलते, कुछ ये जो बातें हैं इनका भी इस पौधे पर पूरा ध्यान रखना पड़ता है। इसकी मिट्टी में आप हल्का मॉइस्चर बनाकर रखें, इसमें पानी का पूरा पूरा ध्यान रखें, पानी ध्यान से डालते रहें, मिट्टी बिल्कुल सूखनी नहीं चाहिए। ध्यान रखें कि पौधे की रूट्स बाउंड ना हो। अगर पौधे में रूट्स बाउंड हो गई हैं तो फिर भी ये पौधा फूल नहीं खिलाता, तो आप बड़े पॉट में शिफ्ट कर दें। तो वीडियो आपको चैनल पर अपलोड मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। इसके अलावा पौधे पर नेचुरल कीटनाशक का स्प्रे का छिड़काव करते रहें। मैं नीम खल नीम का तेल है जो उसका एक ढक्कन एक लीटर पानी में डालकर स्प्रे करती रहती हूँ, जिससे इसके ऊपर जो है मिली बग का अटैक नहीं होता। मेरे एक, एक भी पत्ते पर मिली बग नहीं, क्योंकि मैं वीक में एक बार इसका स्प्रे करती रहती हूँ। और फ्रेंड्स देखिए, अगर आप harsingar के पौधे में जल्दी फूल चाहते हैं कि बहुत जल्दी आपका पौधा फूलों से भर जाए तो इस खाद का इस्तेमाल करें। चलिए बताती हूँ कौन सी खाद है।
आप सरसों खली यानी कि मस्टर्ड केक का इस्तेमाल कर सकते हैं। किसी भी कंटेनर में डब्बे में पानी भर लें, एक लीटर के करीब एक मुट्ठी जो है आपने सरसों खली का इसमें डाल देना है। ये सरसों खली आपको नर्सरी से या किसी भी बीजों वाली शॉप से आराम से मिल जाएगी। तो इसको आपने दो तीन दिनों के लिए भिगो कर रख देना है, डब्बे को बंद करके छाया में रख देना है। इसके बाद आपको बीच बीच में डिब्बे को खोलकर इस तरह से चलाते रहना है ताकि अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, ये घुल जाए। दो तीन दिन के लिए अच्छी तरह से भीगने के बाद देखिए पौधे में अच्छी तरह से गुड़ाई कर लेंगे। गुड़ाई करने के बाद इस्तेमाल कैसे करना है, कितनी क्वांटिटी में डालना है। बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में अगर आप गाढ़ी गाढ़ी फर्टिलाइज़र डाल देते हो तो पौधे की रूट्स तुरंत जड़ जल जाएंगी। तो शाम के टाइम आपने इस फर्टिलाइज़र का यूज करना है ताकि पौधा पूरी रात इससे पोषण लेता रहे और बहुत ही जल्दी फूल खिलाए। तो देखिए बाल्टी में आधी बाल्टी जो है पानी की है, तो एक गिलास मैं इसमें फर्टिलाइज़र का डाल रही हूँ, जो सरसों खली की फर्टिलाइज़र मैंने पहले बनाकर रखी है। तो फ्रेंड्स आपने दस गुना पानी इसमें सिंपल मिक्स करना है। रे एक गिलास फर्टिलाइज़र का है तो दस गिलास आपका सिंपल पानी रहेगा। तो इस फर्टिलाइज़र को पौधे की जड़ में डालें। ये फर्टिलाइज़र आपने वीक में एक बार रिपीट करते रहना है। एक वीक के बाद आपके पौधे पर ढेरों फूल खिल जाएंगे। तो वीडियो यूजफुल लगी हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.